हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका magnet brains के हिंदी मीडियम चैनल पर। मैं राहुल गौतम आज आपके लेके आया हूं उत्पादन संभावना वक्र। हमने अभी तक के वीडियोस में जाना था, प्रीवियस वीडियो में जाना था कि अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याओं का समाधान किस प्रकार किया जाता है। आज उन समस्याओं का समाधान हम उत्पादन संभावना वक्र के माध्यम से समझेंगे। जैसा कि हमें नाम सजेस्ट कर रहा है उत्पादन संभावना, कि हमारे पास उपलब्ध संसाधनों के माध्यम से हम कितना उत्पादन अर्थव्यवस्था के अंदर कर सकते हैं, इस बात को आज हम जानेंगे उत्पादन संभावना वक्र के माध्यम से। तो बने रहिएगा पूरे वीडियो में मेरे साथ और शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। तो हमारे पास सबसे पहले देखेंगे कि उत्पादन संभावना वक्र होता क्या है। तो आप पहले एक बात समझिए, हमने देखा था कि इकोनॉमी में हमारे पास संसाधन जो हैं वो सीमित हैं और उन सीमित संसाधनों का उपयोग करते हुए हम सीमित उत्पादन ही कर सकते हैं। लेकिन हमें यहाँ पे चुनाव करना रहता है कि किस तरह के वस्तुओं एवं सेवाओं का उत्पादन किया जाए एवं किस मात्रा में उत्पादन किया जाए। तो यहाँ पे कुछ मान्यताएं भी हैं। आपको ये सबसे पहले एक मान्यता ये ध्यान में रखनी है कि उत्पादन संभावना वक्र पढ़ते समय हम यह बात मानते हुए चलते हैं कि पूरी अर्थव्यवस्था में सिर्फ दो तरह के वस्तुओं एवं सेवाओं का निर्माण हो सकता है और उन्हीं के कॉम्बिनेशन को जानने की हम कोशिश कर सकते हैं। उदाहरण के लिए हम मान लेते हैं कि एक एक्स कमोडिटी है और दूसरी वाई कमोडिटी है। तो हम यहाँ पे चेक करना चाहते हैं कि कितनी एक्स की कमोडिटी बन सकती है और कितनी वाई की कमोडिटी बन सकती है। एक ऑप्टिमम कॉम्बिनेशन जो है वो हम ऑब्टेन करना चाहते हैं और साथ ही चाहते हैं कि कितने कॉम्बिनेशन जो हैं वो मैं अर्थव्यवस्था के अंदर उत्पादित कर सकता हूं। तो इस बात को हम जानेंगे उत्पादन संभावना वक्र के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि पहले कहा जा चुका है किस क्षेत्र में कितना उत्पादन किया जाए, इस केंद्रीय समस्या को उत्पादन संभावना वक्र की सहायता से समझा जा सकता है। यह एक महत्वपूर्ण आर्थिक विश्लेषण यंत्र है जो अर्थव्यवस्था के अनेक बुनियादी विचारों तथा केंद्रीय समस्याओं को समझाने में सहायक सिद्ध होती है। इससे उत्पादन संभावना फ्रंटियर या उत्पादन संभावना लाइन या परिवर्तन वक्र भी कहते हैं। ये इसके अलग-अलग नाम हैं, इनको याद रखिएगा, एग्जाम में पूछे जाते हैं इसके अन्य नाम क्या हैं। तो आपको याद रखना है कि इसको उत्पादन संभावना फ्रंटियर, उत्पादन संभावना लाइन और परिवर्तन वक्र भी इसको कहा जाता है, और एक इसका नाम है उत्पादन संभावना वक्र। तो चार नाम हैं जो आप याद रखेंगे, ठीक है जी। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ।
और देखते हैं उत्पादन संभावना वक्र को किस प्रकार परिभाषित किया है। उत्पादन संभावना वक्र यह स्पष्ट करती है कि यदि किसी समय विशेष में साधनों की मात्रा स्थिर है, साधनों की मात्रा क्या भैया, स्थिर है। दूसरा इंपॉर्टेंट अजम्पशन, दूसरी महत्वपूर्ण मान्यता है कि हमारे संसाधन जो हैं वो स्थिर है, ठीक है, और उनका पूर्ण उपयोग हो रहा है तथा एक अर्थव्यवस्था केवल दो वस्तुओं, है ना, ये हम पहले ही मान्यता समझ चुके हैं, एक अर्थव्यवस्था सिर्फ क्या कर सकती है, दो वस्तुओं को उत्पादित कर सकती है, का उत्पादन कर रही है, तो वस्तु X की अधिक मात्रा उत्पन्न करने का आशय यह है कि Y के उत्पादन से साधनों को कम करना पड़ेगा और Y के उत्पादन की मात्रा को घटाना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि दो कमोडिटी ही बन सकती हैं, तो X को अगर हम मैं बढ़ाऊंगा तो Y का प्रोडक्शन कम हो जाएगा और मैं Y को बढ़ाऊंगा तो X का प्रोडक्शन कम हो जाएगा, है ना, इस बात को समझना रहेगा। तो इसी से मेरे क्या बन के आते हैं, वेरियस कॉम्बिनेशंस यहाँ पे निकल के आएंगे। फिर मुझे निर्णय ये लेना पड़ेगा कि किस कॉम्बिनेशन पे मुझे ऑपरेट करना रहेगा, ठीक है जी। अब इसी प्रकार Y की अधिक मात्रा, वाई की अधिक मात्रा उत्पन्न करने का आशय यह है कि X की उत्पादन की मात्रा घटानी पड़ेगी। X वस्तु की कितनी मात्रा तथा Y वस्तु की कितनी मात्रा का उत्पादन किया जाए, इसका अर्थ है समाज को चुनाव करना पड़ेगा, जो हमने प्रीवियस Video में देखेगा देखा था कि समाज किस प्रकार चुनाव करता है। यह इसके ऊपर निर्भर करता है कि उनकी अर्थव्यवस्था का प्रकार क्या है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था होती है उसको जवाब देने का तरीका भिन्न होता है और वहीं पे समाजवादी अर्थव्यवस्था का जवाब देने का तरीका भिन्न होता है, ठीक है। तो ये हमने प्रीवियस Video में कवर कर लिया है। अब सैमुअल्सन नाम के अर्थशास्त्री थे, इनका मानना है एक उत्पादन संभावना वक्र चुनावों की सूची को बताता है, है ना, कि हम कौन सा कॉम्बिनेशन को सेलेक्ट कर रहे हैं। और सबसे पहले तो कॉम्बिनेशंस क्या-क्या अवेलेबल है मेरे पास। एक उत्पादन संभावना वक्र दो वस्तुओं एक्स तथा वाई उन सभी संयोगों को बताती है जिनका अधिकतम उत्पादन एक समाज के लिए संभव है, जबकि साधनों की मात्रा स्थिर हो, उनका पूर्ण प्रयोग हो रहा है तथा उत्पादन की तकनीक की स्थिति दी हुई है। अब देखो इसमें मतलब तीन चार इसके अजम्पशन है। उत्पादन संभावना वक्र जो है वो अजम्पशन के ऊपर बेस्ड है। तो पहला अजम्पशन तो ये है कि एक्स और वाई दो कमोडिटी बन सकती हैं। दूसरा क्या है, हमारे संसाधन जो है वो स्थिर है, तकनीक भी स्थिर है, क्योंकि संसाधन और तकनीक में अगर परिवर्तन आएगा तो उत्पादन संभावना वक्र में भी बदलाव आएगा। इस बात को भी कवर करेंगे Video के अंत में, ठीक है। चलिए, उत्पादन संभावना वक्र एक वस्तु की अधिकतम मात्रा को बताती है जो कि दूसरी वस्तु के उत्पादन की प्रत्येक संभाव्य मात्रा के साथ उत्पादित की जा सकती है, जबकि साधनों की मात्रा स्थिर हो और उनका पूर्ण प्रयोग हो रहा हो, उत्पादन की तकनीक स्थिति बनी हो, सेम हो, मतलब इसमें कोई परिवर्तन नहीं है, कांस्टेंट यहाँ पे रखा गया है। ठीक है, तो उत्पादन संभावना वक्र को समझने के लिए ये टेबल हमें अंडरस्टैंड करना बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टेबल से ही हमारा संभावना का उत्पादन संभावना वक्र का उत्पादन संभावना वक्र बनने वाला है। ठीक है, तो टेबल क्या बता रही है हमें, ध्यान से देखिएगा। मेरा कॉम्बिनेशन ए है, कॉम्बिनेशन ये बता रहा है मुझे कि मैं कमोडिटी एक्स जो है वो कितनी प्रोड्यूस कर रहा हूं, जीरो। तो कमोडिटी वाई कितनी प्रोड्यूस हो सकती है, टेन। कमोडिटी वाई कितनी प्रोड्यूस हो सकती है, टेन। अब जैसे ही मैं कॉम्बिनेशन बी की तरफ बढ़ता हूं, कॉम्बिनेशन बी की तरफ मैं बढ़ा तो कमोडिटी एक्स एक प्रोड्यूस कर रहा हूं मैं, लेकिन कमोडिटी एक्स का एक प्रोडक्शन जब जैसे ही मैंने किया तो कमोडिटी वाई के दो यूनिट मुझे कम करने पड़े, है ना। इसको हम बोलते हैं marginal rate of transformation, marginal rate of transformation. अब इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ unit sacrificed upon gain, unit sacrificed upon unit gain. ठीक है, तो यूनिट कितना सेक्रीफाइस किया मैंने, टू बाय, ठीक है, to gain one X, two Y मैंने यहां पे सेक्रीफाइस किया to gain two Y gain sacrifice किया टू गेन वन एक्स। मतलब यह हुआ कि सर दो कमोडिटी बाय की गेन मैंने सेक्रीफाइस की एक कमोडिटी एक्स की गेन करने के लिए। जैसे ही मैं कॉम्बिनेशन सी पे आता हूं तो मैंने यहाँ पे एक्स का प्रोडक्शन बढ़ा दिया, ऑटोमेटिकली यहाँ पे कमोडिटी बाय का प्रोडक्शन कम हो जाता है। तो यहाँ भी क्या हुआ, आठ से छह और यहाँ पे एक से दो हुआ, तो मतलब यहाँ भी मेरा क्या है, marginal rate of transformation two by one X. दो कमोडिटी सेक्रीफाइस कर रहा हूं to gain one commodity of X. इधर जैसे ही मैं कॉम्बिनेशन डी पे आया तो मैंने क्या किया, तीन कर दिया एक्स का प्रोडक्शन, यहाँ पे चार हो गया। इधर जैसे ही मैंने चार किया यहाँ पे प्रोडक्शन मेरा दो हो गया। तो मेरे पास अब ये पॉसिबिलिटीज हैं, ये मेरे पास कॉम्बिनेशंस उपलब्ध हैं। इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन जो है मैं इकोनॉमी में प्रोड्यूस कर सकता हूं। इसी को हम उत्पादन संभावना वक्र कहते हैं। इसको जैसे ही मैं कर्व पे डालूंगा तो मेरा उत्पादन संभावना वक्र कुछ इस प्रकार दिखेगा। देखिए, मैंने उस टेबल को जो मेरी एक्स और वाई है ना, यहाँ पे एक्स कमोडिटी थी और यहाँ पे वाई कमोडिटी थी, एक्स जीरो से स्टार्ट होके वन टू थ्री और फोर तक जा रहा था और it is starting from ten eight six four और टू तक जा रहा था। और ये मेरे कॉम्बिनेशंस हो गए थे ए बी सी डी और ई ना, ये कॉम्बिनेशन हो गए थे। जैसे ही मैंने इनको कर्व पे प्लॉट किया तो मेरे पास उत्पादन संभावना वक्र आ जाता है। यहाँ पे मैंने एक्स एक्सेस पे एक्स कमोडिटी लिया और वाई एक्सेस पे वाई कमोडिटी ले लिया। एक्स और वाई कमोडिटी को मैंने यहाँ पे प्लॉट कर दिया।
<coughs> सॉरी, तो मैंने जैसे ही प्लॉट किया तो मेरे पास देखिए पहला कॉम्बिनेशन क्या आ रहा है, टेन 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 क्या बना रहा हूं, बाय, और एक्स कितना बन रहा है, जीरो, तो मेरा पॉइंट आ गया, ए कॉम्बिनेशन आ गया। अब दूसरे कॉम्बिनेशन में क्या हो रहा था, मैं एक एक्स बना रहा था, ठीक है, तो एक एक्स इधर आ गया और मैं बना रहा था आठ बाय, तो आठ बाय के साथ मेरा कॉम्बिनेशन इधर आ गया। फिर मेरे साथ क्या हुआ, सिक्स टू का कॉम्बिनेशन आ गया, टू और सिक्स आ गया मेरे पास, ये वाला पॉइंट आ गया। फिर मेरे पास four and four and three का पॉइंट आ गया और इधर मेरे पास फोर एंड टू का पॉइंट आएगा, इधर मेरे पास फोर एंड टू का पॉइंट आएगा। जब मैंने इन लाइन को ज्वाइन कर दिया तो मेरे पास क्या बन जाता है, ये production possibility curve, या हिंदी में बोलें तो हम इसको उत्पादन संभावना वक्र, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी फ्रंटियर, इंग्लिश में इसका दूसरा नाम पीपीसी भी बोलते हैं हम इसको, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कर्व मेरे सामने बन के आ जाता है। तो बता क्या रहा है, ये हमें बताना चाह रहा है कि सर इसमें से मैं कोई भी कॉम्बिनेशन इकोनॉमी के अंदर यूज कर सकता हूं। मैं चाहूं तो कॉम्बिनेशन ए पे ऑपरेट कर सकता हूं, चाहूं तो कॉम्बिनेशन सी पे कर सकता हूं, डी पे, ई पे, या sorry A B C D, मेरे पास चार पांच कॉम्बिनेशन है, इन पांच में से किसी भी कॉम्बिनेशन पे मैं ऑपरेट कर सकता हूं, ये मुझे बता रहा है। अब तो किस पे करना है, किसी भी कॉम्बिनेशन पे आप ऑपरेट कर लीजिए, आपके संसाधनों का अधिकतम प्रयोग हो रहा है। ऐसा नहीं है कि किसी कॉम्बिनेशन पे यूज करने से आपके जो संसाधन है वो फुल्ली यूटिलाइज नहीं हो रहा है। किसी भी कॉम्बिनेशन पे हम यूज करेंगे, हमारे सारे जो रिसोर्सेस हैं, संसाधन हैं, उनका अधिकतम उपयोग हो रहा है, है ना। अब इसमें दूसरी चीज भी है, ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे कोई अगर पॉइंट आता है, अगर मैं इधर ऑपरेट कर रहा हूँ, इधर ऑपरेट करता हूं, मतलब क्या हो गया कि सर देखो इस लाइन पे क्या बनता देखते हैं यहाँ पे, मतलब मैं बाय की एक्स की एक कमोडिटी बना रहा हूं और बाय की कितनी कमोडिटी बना रहा हूं, पांच। तो क्या मैं कर सकता हूं ये? हाँ सर कर सकता हूं, ये मेरे लिए अटेनेबल कॉम्बिनेशन है। लेकिन मैं यहां पे अगर कोई पॉइंट बनाता हूं, यहां पे कोई डॉट बना देता हूं, मैं चाहता हूं कि मैं ना दस और तीन का कॉम्बिनेशन बनाऊं, मतलब बाय जो है दस करूं और एक्स तीन करूं, तो ऐसा मेरे टेबल में पॉसिबल ही नहीं था। क्या मैं इस कॉम्बिनेशन को अटेंड कर सकता हूं? नहीं। तो ये अनअटेंडेबल कॉम्बिनेशन है, क्योंकि मेरे पास उतने संसाधन, उतनी तकनीक नहीं है कि मैं वाई की दस कमोडिटी और एक्स की तीन कमोडिटी एक साथ प्रोड्यूस कर सकूं। तो इस वक्र के, इस कर्व के बाहर कोई भी पॉइंट आएगा वो अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन है। वो क्या है? अनअटेनेबल। और इस कर्व के अंदर कोई भी पॉइंट आएगा, इधर बना लूं, इधर बना लूं, इधर बना लूं, इधर इधर, जहां भी मेरी इच्छा है मैं कोई भी पॉइंट बनाना चाहूं बना सकता हूं। ये सब के सब क्या है? अटेनेबल कॉम्बिनेशन, जिनको अचीव किया जा सकता है। ठीक बात। चलिए उत्पादन संभावना वक्र बाएं से दाएं नीचे की ओर गिरती हुई होती है, अर्थात पूर्ण रोजगार वाली अर्थव्यवस्था में यदि एक वस्तु X की मात्रा बढ़ाई जाती है, X को क्या कर रहे हैं भैया, इन्हांस कर रहे हैं, तो दूसरी बाय बाय को क्या करना पड़ेगा आपको, मात्रा घटानी पड़ेगी। यह बात रेखा चित्र क्रमांक 1.1 में दर्शाई गई थी, है ना। तो हमने देखा है कि ये डाउनवर्ड स्लोपिंग है। डाउनवर्ड स्लोपिंग क्यों हो रहा है, क्योंकि सर आप ना एक्स कमोडिटी का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए बाय कमोडिटी को सेक्रीफाइस कर रहे हैं, इसलिए क्या होगा, ये डाउनवर्ड स्लोप रहेगा इसका, ठीक है। दूसरा, सामान्यतः एक उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु के प्रति नदोत्तर होता है। दूसरे शब्दों में यदि X वस्तु के उत्पादन को एक एक करके बढ़ाया जाए तो बाय वस्तु की अधिकाधिक मात्रा का त्याग करना पड़ेगा। यह बात रेखा चित्र क्रमांक 1.2 में दर्शाई गई है। इस चित्र से स्पष्ट है कि हम जैसे जैसे X वस्तु की एक कमोडिटी इकाई को बढ़ाते जाते हैं, बाय की मात्रा ए बी सी डी और हमारे पास ये कॉम्बिनेशन आगे कम होती जाती है। देखते हैं, पहले हम इस कर्व को समझेंगे ना, कर्व में क्या बताना चाह रहे हैं। <coughs> सॉरी, कर्व में देखो X का यहाँ पे प्रोडक्शन दिया हुआ है और इधर मेरे पास बाय का प्रोडक्शन है, ठीक है। अब ये क्यों नदोत्तर दिख रहा है हमें, क्योंकि यहाँ पे डाउनवर्ड स्लोप बन रहा है और डाउनवर्ड स्लोप इसलिए बनता है क्योंकि हम एक कमोडिटी को सेक्रीफाइस कर रहे हैं टू गेन अनदर कमोडिटी, है ना। इसी को हम क्या बोलते हैं, मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। इसको मैं कवर करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, जब मैं आपको क्या पढ़ा रहा हूँ, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, अवसर लागत, है ना। यहाँ पे अवसर लागत भी संबंधित होती है। अवसर लागत का मतलब क्या हुआ यहाँ पे, अब यही तो मेरी क्या है, अवसर लागत है। जैसे मैंने देखा था यहाँ पे मेरा प्रोडक्शन कितना था, टेन, यहाँ पे eight six four two one, six four zero हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए तो यहाँ पे टेन, टेन से एट आया, मैं दूसरे पॉइंट में टेन से एट आया, तो यहाँ पे मेरा एक से क्या हो गया, टू हो गया। तो अब मेरे पास दो, मतलब एक कमोडिटी ऑफ एक्स प्रोड्यूस करने के लिए मुझे क्या सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, बाय की दो कमोडिटी सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। ये क्या है, अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है। तो ठीक है, एक्स कमोडिटी प्रोड्यूस करने की अपॉर्चुनिटी कॉस्ट क्या है कि बाय की दो कमोडिटी मुझे सेक्रीफाइस करनी पड़ेगी। That is what is the opportunity cost here. तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होने के कारण ये क्या करता है, डाउनवर्ड स्लोप करता है। डाउनवर्ड स्लोप होने के कारण ये नदोत्तर हो जाता है, कॉन्वेक्स कॉनकैप, मतलब हमें यहाँ पर दिख रहा है कि जो मूल बिंदु है उसकी तरफ आपको नदोत्तर इस तरह से देखने को मिल रहा है कॉम्बिनेशंस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमारे पास क्या है, उत्पादन संभावना वक्र पर x एवं y का कोई भी संयोग। हाँ ठीक है, कोई भी संयोग बना सकते हैं, जो मैंने पहले भी Video में एक्सप्लेन किया है कि D भी बन सकता है लेकिन E नहीं बन सकता। E क्यों नहीं बन सकता? क्योंकि ये मेरे लिए अनअटेनेबल कॉम्बिनेशन है, मेरे पास इतने रिसोर्सेस नहीं है, ना ही मेरे पास ऐसी तकनीक है कि मैं इस कॉम्बिनेशन को अटेंड कर सकूं। जितने भी कॉम्बिनेशन इस कर्व के अंदर आ रहे हैं वो सारे कॉम्बिनेशन को अटेंड किया जा सकता है। ठीक है, तकनीकी दृष्टि से कुशल है, इसके अंदर का संयोग तकनीकी दृष्टि से अकुशल है तथा इसके बाहर का संयोग तकनीकी दृष्टि से अप्राप्य है, मतलब इसको हम नहीं अटेंड कर सकते। यह बात रेखाचित्र क्रमांक 1.3 में बताई गई है। उत्पादन संभावना वक्र पर विभिन्न संयोगों में से उचित संयोग का चुनाव एक समाज नैतिक मूल्यों के आधार पर करता है, है ना। ठीक है, एक समाज नैतिक मूल्यों पर बात करता है और ये तो होगी समाजवादी अर्थव्यवस्था के अंदर, है ना। कहां पे होगी ये बात? समाजवादी अर्थव्यवस्था में। और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में हमने पिछले Video में देखा था कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था चुनाव किस प्रकार करेगी जिसमें उसका लाभ अधिकतमीकरण हो सके, प्रॉफिट उसका बढ़ सके, प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन हो सके, उस विधि का प्रयोग पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के अंदर किया जाएगा। ठीक है, तो ये अटेनेबल कॉम्बिनेशन है और ये अनअटेनेबल, प्राप्य एवं अप्राप्य, है ना। लिख भी दीजिए आप इसको ना, क्या लिखेंगे इसको आप? ये मेरे लिए प्राप्य संयोग है और ये मेरे लिए अप्राप्य संयोग है। इसको मैं कभी भी नहीं बना सकता इकोनॉमी में, क्योंकि मेरे पास संसाधन नहीं उपलब्ध हैं इस कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए। ठीक बात, चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम इसके बाद क्या है। अब अभी तक तो सर ऐसा बना रहे थे आप, है ना, सर इस तरह से बन रहा था हमारा, अभी तो आपने क्या कर दिया, इसको सीधी रेखा में बना दिया। क्यों बना दिया सीधी रेखा, हम देखेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, इसके अपवाद, एक्सेप्शन। किसके एक्सेप्शन? उत्पादन संभावना वक्र के एक्सेप्शन हमारे पास हैं। कब कब ये काम नहीं करेगा देखते हैं। जब दो संयुक्त वस्तुएं स्थिर अनुपातों में ही प्रयोग की जा सके, यह बात रेखाचित्र क्रमांक 1.4 में स्पष्ट की गई है। देखेंगे रेखाचित्र को, यहाँ ए बी सी उत्पादन संभावना बिंदु बिंदु एक्स एवं वाई वस्तुओं की निश्चित प्रदाओं को व्यक्त करते हैं। इसमें दोनों ही वस्तुओं की इकाइयां लगातार बढ़ रही हैं। अब बात को समझिएगा, हम क्या देख रहे थे कि सर उत्पादन संभावना वक्र में हम देखते हैं कि कमोडिटी एक्स और वाई होती हैं 0 1 2 3, है ना, और इधर आ, हमारा स्टार्ट हुआ था 10 8 6 4 एंड सो ऑन, ये कंप्लीट होता है। तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं कि सर जो मैं टू बाय सेक्रीफाइस करता हूँ, फर्स्ट केस में तो कुछ नहीं है मेरे पास, सेकंड केस में मैं टू बाय सेक्रीफाइस करता हूँ, टू बाय मैं सेक्रीफाइस करता हूँ, टू वाई में सेक्रीफाइस फिर से बना लेता हूँ मैं यहाँ पे, एक्स और वाई है मेरे पास, जीरो से स्टार्ट करते हैं, वन टू थ्री फोर और इधर टेन एट सिक्स फोर और टू। अब यहाँ पे मैं क्या कर रहा था, टू वाई सेक्रीफाइस कर रहा था टू गेन वन एक्स, और ये रेशो लगातार इसी तरह से काम कर रहा है मेरे इस एग्जाम्पल में। सारे ही कॉम्बिनेशन में मैं क्या कर रहा हूँ, कुछ ना कुछ सेक्रीफाइस कर रहा हूँ to gain one additional unit of X, ठीक है। लेकिन इस रेखा चित्र में, मतलब इस कर्व में आप देखेंगे कि यहाँ पे मैं कुछ भी गेन नहीं कर रहा हूँ। क्या कर रहे हैं हम यहाँ पे, कमोडिटी एक्स एक बन रही है तो कमोडिटी वाई भी एक बन रही है, कमोडिटी वाई यहाँ दो बन रही है तो एक्स भी दो बन रही है, और यहाँ पे तीन और तीन, तो ये क्या कर रहे हैं, लगातार बढ़ रहे हैं। जबकि मैंने क्या देखा था कि मेरा जो वक्र होता है वो डाउनवर्ड स्लोपिंग होता है, और यहाँ पे मैं क्या देख रहा हूँ, ये अपवर्ड स्लोपिंग जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे अपवाद है, एक्सेप्शन है। जब कमोडिटी एक्स और वाई समान मात्रा में बढ़ रही होती हैं, वहां पे हमारा उत्पादन संभावना वक्र काम नहीं करेगा, वहां पे इस प्रकार का उत्पादन संभावना वक्र बनेगा जहां पे दोनों वस्तुओं की मात्रा लगातार बढ़ रही है, कम नहीं हो रही। एक की बढ़ती है तो एक की कम होना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, दोनों की मात्रा लगातार बढ़ रही है, इसलिए यहाँ पे उत्पादन संभावना वक्र काम नहीं करेगा। तो इसका क्या बन जाता है, एक्सेप्शन या अपवाद। जब दोनों वस्तुएं पूर्ण स्थान पर हों तथा उत्पादन संभावना वक्र सरल रेखाएं होंगी, यह बात रेखा चित्र क्रमांक 1.5। अब यहाँ पे बात समझना है क्या बोल रहे हैं वो, जहां पे y1 x1 y2 x2 तथा y3 x3 ऐसी वस्तुओं की रूपांतरण की सीमांत दर इकाइयों के बराबर होती है। अब रूपांतरण की दर की इकाइयों की बराबर होती मतलब क्या है, पहले तो ये समझो। रूपांतरण की सीमांत दर से मतलब होता है हमारा मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन। ये दूसरी स्थिति जहां पे आपका उत्पादन संभावना वक्र काम नहीं करेगा। तो मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है, जैसे हम देख रहे थे कि टू वाई सेक्रीफाइस कर रहे थे टू गेन वन एक्स, लेकिन जब मैं वन वाई सेक्रीफाइस करता हूं टू गेन वन एक्स, तो रूपांतरण की मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन क्या हो गया मेरा, बराबर हो गया। उस केस में मुझे इस तरह का क्या देखने को मिलेगा, उत्पादन संभावना वक्र देखने को मिलेगा, जो कि मेरा नदोत्तर नहीं हो रहा। नदोत्तर मतलब इस तरीके से बनना चाहिए था, जो कि सीधी रेखा में बन रहा है। इसके पहले वाले में मैंने देखा था वो इस तरह के सीधी रेखा में बन रहा था, ठीक है। तो इन दोनों ही केसेस में उत्पादन संभावना वक्र काम नहीं कर रहा, क्योंकि मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन बराबर है, जितना मैं गेन कर रहा हूं उतना ही सेक्रीफाइस कर रहा हूं, इसलिए मेरा उत्पादन संभावना वक्र जो है वो काम नहीं करेगा।
अब हम बात करेंगे उत्पादन संभावना वक्र की मान्यताओं के बारे में। कौन-कौन से अजम्पशंस हैं जब हम उत्पादन संभावना वक्र को पढ़ रहे होते हैं तो ध्यान में रखना होता है, ठीक है। उत्पादन संभावना वक्र की प्रमुख मान्यताएं निम्न प्रकार है। फर्म दो वस्तुओं एक्स तथा वाई का विभिन्न अनुपातों में उत्पादन कर सकती हैं, ठीक है। दूसरा, समय अवधि अल्पकालीन है। देखो इसका एक्सप्लेनेशन क्या था भाई पहले वाले का, कि सर संसाधन सीमित है। इसका एक्सप्लेनेशन था कि सर संसाधन सीमित हैं, इसलिए हम मान रहे हैं कि दो ही वस्तुएं जो हैं वो बनाई जा सकती हैं और एक सीमित मात्रा में बनाई सकती हैं। समय अवधि अल्पकालीन है मतलब क्या, क्योंकि लंबी समय अवधि में चीजें परिवर्तनशील होती हैं, बदल जाती हैं, क्योंकि संसाधनों में बदलाव आ जाता है, या तो संसाधनों में बदलाव नहीं आया तो तकनीक में परिवर्तन आ जाता है। क्या आ जाता है? तकनीक में परिवर्तन आ जाता है। तो लंबी अवधि में उत्पादन संभावना वक्र जो है वो नहीं देख सकते हम, यह अल्पकालीन होता है, छोटे समय के लिए, शॉर्टर पीरियड ऑफ टाइम के लिए हम इसको चेक कर सकते हैं। तो दो अजम्पशन क्लियर हो जाते हैं यहाँ पे मेरा। तीसरा अजम्पशन है मेरे पास, उत्पादन संभावना वक्र के विचार के अंतर्गत ऐसा मान लिया गया है कि देश में विद्यमान अर्थव्यवस्था पूर्ण रोजगार की स्थिति में है, सभी साधनों को पूर्ण रोजगार प्राप्त है तथा कोई भी साधन बेरोजगार नहीं है। क्या मतलब इस बात का? हम यहाँ पे बोल रहे हैं कि जितने भी संसाधन हैं हमारे पास वो फुल्ली एम्प्लॉयड हैं, मतलब संसाधनों का पूर्ण दोहन हो रहा है, कोई भी संसाधन ऐसा नहीं है जिसका उपयोग नहीं हो रहा हो, है ना। संसाधनों का क्या हो रहा है भैया यहाँ पे? पूर्ण दोहन हो रहा है। ये तीसरी बात है। पहली बात क्या थी? दो कमोडिटी। दूसरी बात थी अल्पकालीन। तीसरी बात क्या है कि सर संसाधनों का पूर्ण रूपेण दोहन हो रहा है। तीसरी बात है हमारे पास, चौथी बात है, उत्पत्ति के साधनों की मात्रा स्थिर है। उत्पत्ति के साधनों की मात्रा स्थिर है, मतलब इनमें कोई परिवर्तन नहीं है, किंतु सीमित मात्रा में उनको एक प्रयोग से दूसरे प्रयोग में हस्तांतरित किया जा सकता है। हाँ, ये बहुत महत्वपूर्ण अजम्पशन है। क्या मुझे जो संसाधन चाहिए गन बनाने के लिए, क्या वही संसाधन मुझे बटर बनाने के लिए चाहिए? नहीं, संसाधन डिफरेंट होंगे। गन बनाने के लिए मुझे डिफरेंट संसाधनों की आवश्यकता होगी और बटर बनाने के लिए डिफरेंट संसाधनों की आवश्यकता होगी। जैसे कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ऑनलाइन तो दूसरे प्रकार के संसाधनों की जरूरत है। यदि मैं आपको ऑफलाइन पढ़ाऊंगा तो मुझे दूसरे तरह के संसाधनों की आवश्यकता होगी। तो संसाधन जो होते हैं किसी एक वस्तु और दूसरी वस्तु में जाने के लिए ट्रांसफरेबल नहीं होते, लेकिन हम मानते हैं कि ये ट्रांसफरेबल हैं, मतलब किसी एक संसाधन को किसी दूसरे उपयोग में इस्तेमाल किया जा सकता है, ऐसा माना जाता है। व्यवहारिक रूप से ये संभव नहीं होता। मतलब कि आप ना, जैसे कि हमारे पास आटा है, आटे से हम रोटी बना सकते हैं, तो और राइस है तो अब राइस से रोटी हम नहीं बना पाएंगे, है ना, कुछ से कुछ और बन सकता है, रोटी तो नहीं बनेगी। लेकिन ये मान्यता है, है ना, मान्यता गन से बटर में ट्रांसफर करना है तो बटर से गन में ट्रांसफर करना है, या हमारे एग्जाम्पल में एक्स और वाई, जबकि एक्स जो है हमारे पास पूंजीगत वस्तु हो सकती है और ये वाई जो है वो मेरे पास उपभोक्ता वस्तु हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पे ट्रांसफर व्यवहारिक रूप से संभव नहीं होता, लेकिन हमने ऐसा माना हुआ है, मान्यता है कि संसाधनों को एक उपयोग से दूसरे उपयोग में ट्रांसफर हस्तांतरित किया जा सकता है, ठीक है। पांचवी, इस विचार की यह भी मान्यता है कि उत्पादन की तकनीक स्थिति अपरिवर्तनीय होती है, है ना। अब ये संभव नहीं है। आप देखोगे तकनीकी परिवर्तन हमारे समाज में डेली आ रहा है, है ना। और ये एक तकनीकी परिवर्तन है कि आज मैं इतने लोगों को, इतने बच्चों को पढ़ा पा रहा हूं। जब हम ऑनलाइन नहीं पढ़ाते थे तो हमारे पास बच्चे कम होते थे, सीमित होते थे। एक टीचर एक शहर तक सीमित होता था, वो अपने शहर में उपलब्ध बच्चों को ही पढ़ा सकता था। यदि उसके दूसरे शहर के बच्चों को पढ़ाना है तो वो अपने शहर के बच्चों को नहीं पढ़ा सकता था। लेकिन आज के समय में हम ऑनलाइन माध्यम से शहर क्या, दुनिया के किसी भी देश के बच्चे को हम पढ़ा सकते हैं। तो ये तकनीकी परिवर्तन के कारण संभव हुआ। तो जब तकनीकी परिवर्तन होगा तो हमारा उत्पादन संभावना वक्र में भी परिवर्तन आएगा, इसको भी हम देखेंगे। अब ये जो परिवर्तन होगा, उत्पादन संभावना वक्र का परिवर्तन, उसको परिवर्तन वाले टॉपिक में कवर करेंगे। लेकिन यहाँ पे हमने मान्यता ये मानी है कि जो तकनीक होती है वो स्थिर होती है, क्योंकि तकनीक को परिवर्तन किया तो मेरा उत्पादन संभावना वक्र में भी परिवर्तन आएगा। तो ये पांच मान्यताएं हैं मेरी उत्पादन संभावना वक्र की। बात समझ में आई? ठीक है। अब इसको जरा थोड़ा सा और डिटेलिंग हम एक टेबल के माध्यम से भी समझने का प्रयास करेंगे। उत्पादन संभावना वक्र को समझने के पूर्व उत्पादन संभावना तालिका को ध्यान में रखना आवश्यक है, जो कि निम्न प्रकार है। ठीक है, अब तालिका क्या है हमारे पास? X जो है उसको हमने क्या माना है? उपभोक्ता वस्तुएं माना है ना। क्या माना है? उपभोक्ता वस्तु माना है। और जबकि Y को हमने पूंजीगत वस्तुएं माना है। तो देखिए कॉम्बिनेशन क्या आ रहा है मेरे पास। कॉम्बिनेशन A हमें बता रहा है कि x बनेगा जीरो, y बनेगा बारह। जैसे ही मैं x को एक बनाता हूं तो y कमोडिटी मुझे सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। जैसे ही मैं दो बनाता हूं यहां पे तो मुझे फिर से y सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। यहां भी सेक्रीफाइजेशन है और यहां भी सेक्रीफाइजेशन है, मतलब x चार बनाता हूं तो y की कमोडिटी प्रोड्यूस नहीं हो सकती। तो यहां पे मैं रूपांतरण की दर भी निकाल लेता हूं, जिसको हम बोलते हैं marginal rate of transformation, MRT भी हम निकाल लेते हैं। एमआरटी क्या आएगा यहाँ पे? फर्स्ट केस में कुछ नहीं आएगा, सेकंड केस में एमआरटी देखिए कैसे आएगा। वन, क्या गेन किया मैंने? वन, सेक्रीफाइस क्या किया? वन, तो वन वाई अपॉन वन एक्स। इधर कितना सेक्रीफाइस किया मैंने? इलेवन से नाइन हो गया, तो टू बाय सेक्रीफाइस किया टू गेन वन एक्स। इधर क्या हुआ मेरा? नौ से तीन, नौ से छह हो गया, तो I have sacrificed three Y to gain one X. Here I have sacrificed six Y, I have sacrificed Six Y. कितना सेक्रीफाइस किया मैंने यहाँ पे? छह Y to gain one commodity of X. तो मेरा मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन भी आ गया। Unit sacrifice upon unit gain क्या बताता है? मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन बताता है। मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन मुझे यहां से देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा या याद रख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अभी ये नेक्स्ट स्लाइड में मेरे पास काम आने वाला है, ठीक है। चलिए अब मान लिया जाए कि अर्थव्यवस्था X उपभोक्ता वस्तु तथा Y पूंजीगत वस्तु का उत्पादन कर रही है। चूंकि कुल साधन सीमित हैं, अतः कुल उत्पादन सीमित ही होगा। देश में अर्थव्यवस्था पूर्ण रोजगार के स्तर पर कार्य कर रही है। पूर्ण रोजगार के स्तर पर काम कर रही है मतलब एक अजम्पशन है हमारा कि सारे संसाधनों का पूर्ण दोहन किया जा रहा है, उनको उपयोग किया जा रहा है। अतः X वस्तु की उत्पादन मात्रा में वृद्धि का आशय यह है कि Y वस्तु की उत्पादन से साधनों को हटाकर उसकी उत्पादन की मात्रा में कमी करनी होगी। तो जो हमारे बाय बनाने में संसाधन लगे हुए थे उनको हम हटा देंगे और X में उनको ट्रांसफर कर देंगे। X कमोडिटी का प्रोडक्शन किया जाएगा, ठीक है। तो X कमोडिटी का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा और Y कमोडिटी का प्रोडक्शन कम हो जाएगा। इसी को तो हम क्या बोलते हैं? मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन, रूपांतरण की सीमांत दर हिंदी में ना, लिख लीजिए आप। दूसरे शब्दों में उपभोक्ता वस्तु के उत्पादन में वृद्धि करने पर पूंजीगत वस्तु में कमी करनी होगी तथा पूंजीगत वस्तु के उत्पादन में वृद्धि करने का आशय यह है कि उपभोक्ता वस्तु में कमी करनी होगी। उत्पादन संभावना की इस तालिका में ए, बी, सी, डी तथा ई दो वस्तुओं एक्स, वाई के संयोगों की विभिन्न संभावनाओं या विकल्पों को दर्शाया गया था, जो टेबल मैंने इसके पहले देखी थी उसमें, ठीक है। यहाँ पे ए से ई की ओर चलने का अभिप्राय यह है कि अर्थव्यवस्था में उपभोक्ता वस्तुओं के उत्पादन की मात्रा में वृद्धि हो रही है तथा ऐसा करने के लिए पूंजीगत वस्तुओं के उत्पादन की मात्रा में कमी की जा रही है। उपभोक्ता वस्तुओं के अधिक उत्पादन का अर्थ यह है कि समाज परिवर्तन आवश्यकताओं की पूर्ति पर अधिक जोर दे रहा है, इसलिए मैं क्या बना रहा हूं, पूंजीगत वस्तुओं का निर्माण किया जा रहा है। ऐसी दशा में समाज को पूंजीगत वस्तु के उत्पादन को त्याग की लागत उठानी पड़ेगी। त्याग की लागत, देखो कितने इंपॉर्टेंट शब्द आ जाते हैं यहाँ पे। त्याग की लागत मतलब अवसर लागत की बात कर रहे हैं। क्या करनी पड़ेगी हमें? अवसर लागत। जो मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन है वो मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी कहलाया जाता है और परिणाम स्वरूप भविष्य में उत्पादन क्षमता में कमी हो जाती है। अब ये देखो, मतलब कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो पढ़ते पढ़ते ना बहुत इंपॉर्टेंट चीजें आ जाती हैं। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात क्या आ गई कि पूंजीगत वस्तुओं का अगर निर्माण कम हो रहा है तो मेरी उत्पादन करने की क्षमता में कमी कैसे हो रही है?
क्योंकि मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था आपको, जो पूंजीगत वस्तुएं होती हैं वो किसी अन्य वस्तुओं एवं सेवाओं के निर्माण में सहायक होती हैं। तो मैं जितना ज्यादा पूंजीगत वस्तुएं देश में बनाऊंगा, देश में होंगी, उतना ज्यादा मेरा प्रोडक्शन कैपेसिटी हो जाएगा। पूंजीगत वस्तुएं मतलब मशीनरी और प्लांट जो होते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। तो जितना ज्यादा मेरे पास मशीनरी और प्लांट होंगे, मैं ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन कर सकता हूं। जैसे ही मैंने देखा एक्स कमोडिटी को मैंने पूंजीगत माना था, वाई को मैंने उपभोक्ता माना था। अब जैसे ही मैं क्या करता हूं, उपभोक्ता वस्तुओं की मात्रा बढ़ाते जाता हूं तो मेरी पूंजीगत वस्तुओं की मात्रा कम हो जाती है। इससे क्या होगा, आने वाले समय में, भविष्य में मेरी प्रोडक्शन कैपेसिटी कम हो रही है, मतलब मेरा पीपीसी नीचे की तरफ जाएगा। पीपीसी ऊपर की तरफ बढ़ना चाहिए, production possibility curve जो है वो ऊपर की तरफ बढ़ना चाहिए। उसके लिए मुझे पूंजीगत वस्तुओं का निर्माण करना पड़ेगा, ठीक है। इसी प्रकार से ई से ए की ओर चलने का अभिप्राय है कि समाज पूंजीगत वस्तु के उत्पादन की मात्रा की वृद्धि करता है और ऐसा करने में उसे उपभोक्ता की वस्तु के उत्पादन के साधनों को हटाना पड़ेगा तथा इसके परिणाम स्वरूप उपभोक्ता वस्तु के उत्पादन की मात्रा कम हो जाएगी। अब इस केस में क्या बढ़ रहा है, पूंजीगत वस्तुओं का उत्पादन बढ़ रहा है, जो कि भविष्य में मेरे production possibility curve, उत्पादन संभावना वक्र को आगे की ओर लेके जाएगा, मतलब कैपेसिटी को बढ़ाएगा। और जबकि इस केस में मैं उपभोक्ता वस्तुओं को बढ़ा रहा हूं, मतलब मैं पूंजीगत वस्तुओं का उत्पादन कम कर रहा हूं, जो कि भविष्य में मेरा, जो कि भविष्य में मेरे प्रोडक्शन को कम करेगा, मेरी प्रोडक्शन क्षमता को कम करेगा। बात ठीक है। चलिए, वर्तमान में पूंजीगत वस्तुओं के उत्पादन पर बल देने का अभिप्राय यह है कि समाज को उपभोक्ता वस्तुओं के त्याग की लागत उठानी पड़ेगी, परंतु भविष्य में समाज की उत्पादन क्षमता में वृद्धि होगी और अधिक उत्पादन संभव होगा। ठीक है, अब इसको इस बात से समझिए, यदि कोई एक मरीज है, उसको एक ऐसी बीमारी है, उसके पास दो ऑप्शन है। ऑप्शन एक ये है कि वो उसका ऑपरेशन करा ले, मतलब उसको ऑपरेट कर दिया जाए, ठीक है, और दूसरा है कि वो जीवन भर दवाइयां खाए, जीवन भर दवाइयां खाए। तो दो ऑप्शन है एक मरीज को ठीक होने के लिए, या तो वो अपना ऑपरेशन करा ले या तो वो दवाइयां खाए। अब उसको यदि ऑपरेशन से डर लगता है तो क्या करेगा, वो दवाइयां खाएगा। दवाइयां खाएगा मतलब जीवन भर उसको त्याग करना पड़ेगा, जीवन भर समय पे दवाइयां लेनी पड़ेंगी, लगातार दवाइयां लेनी पड़ेगी। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मैं उपभोक्ता वस्तुएं बनाने की बात कर रहा हूं। और दूसरा ऑप्शन क्या है मेरे पास, ऑपरेशन। और मरीज अगर ऑपरेशन करा लेगा, एक बार ऑपरेट करा लिया उसने, एक बार की समस्या थी, एक बार पैसे ज्यादा लगेंगे, लेकिन फिर लगातार उसको समस्या नहीं होगी। तो यदि मैं पूंजीगत वस्तुएं आज बनाता हूं तो आज मुझे समस्या होगी क्योंकि आज मेरा प्रोडक्शन कम होगा, लेकिन पूंजीगत वस्तुएं आज बना ली तो भविष्य में मेरे साथ अच्छी चीजें होंगी, भविष्य मेरा अच्छा रहेगा क्योंकि भविष्य में मेरी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ जाएगी। बात समझ में आई?
चलिए नेक्स्ट, उक्त तालिका में विकल्प ए बताता है कि उपभोक्ता की वस्तु का उत्पादन शून्य है तथा पूंजीगत वस्तु का उत्पादन बारह है, जबकि विकल्प ई बताता है पूंजीगत वस्तु का उत्पादन शून्य है और उपभोक्ता वस्तु का उत्पादन चार इकाई है। ये दोनों ही स्थितियां एक सिरे की हैं, है ना, हमने देखा था। व्यवहार में अर्थव्यवस्था इन दोनों स्थितियों के बीच किसी भी स्थिति में रहेगी। मतलब ऐसा तो नहीं होगा कि मैं पूंजीगत जीरो बनाऊं और उपभोक्ता पूरी बना लूं, या उपभोक्ता पूरी बना लूं और पूंजीगत जीरो बनाऊं। ये दोनों ही स्थितियों पर काम हम नहीं करेंगे, इनके बीच की मध्य की स्थिति पे ही हमेशा काम किया जाएगा। ठीक है, चलिए फिर क्या है, उक्त तालिका में दी गई वस्तु एक्स वाई की उत्पादन संभावनाओं को जब वक्र रेखा द्वारा व्यक्त कर दिया जाता है तो हम उसे उत्पादन संभावना वक्र या सीमा प्राप्त हो जाती है, उत्पादन संभावना वक्र कहते हैं। तो एक बार वो टेबल फिर से याद कीजिएगा। हमारे पास x है और y है, ठीक है। X हमने कहां से स्टार्ट करते हैं, जीरो से स्टार्ट करते हैं, वन टू थ्री और फोर। Y हमारे पास ट्वेल्व नाइन, ट्वेल्व के बाद हमने उसमें बनाया था, ट्वेल्व के बाद हमने उसमें बनाया था इलेवन, फिर हमने बनाया था नाइन, फिर हमने बनाया था सिक्स और फिर हमने बनाया था जीरो। ये कॉम्बिनेशंस हमने बनाए थे। अब इन कॉम्बिनेशंस को हम क्या करते हैं, एक्सिस, मतलब कि ये वाई एक्सिस हो गया और ये एक्स एक्सिस हो गया, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे डाल देते हैं। तो वाई एक्सिस पे मुझे बारह तक जाना है, तो मैं स्टार्ट करता हूं थ्री सिक्स नाइन और ट्वेल्व, और इधर मुझे जाना है फोर तक, तो जीरो वन टू थ्री और फोर। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिया है, एक्स कमोडिटी लिया और यहाँ पे मैंने बाय कमोडिटी लिया है, ठीक है जी। अब इसको जरा प्लॉट करते हैं, जीरो एक्स का जीरो ले लेता हूँ, यहाँ पे ट्वेल्व ले लेता हूँ। दूसरा वन पे इलेवन, मतलब ये वन हो गया और ये इलेवन हो गया मेरा, इधर आएगा पॉइंट। फिर मेरा टू पे नाइन, ये तो टू हो गया और ये नाइन हो गया, मेरा पॉइंट इधर आ जाएगा। फिर थ्री पे सिक्स, मतलब कि सिक्स बाय लेना, तो ये सिक्स हो गया और ये थ्री हो गया। और फिर फोर पे जीरो, मतलब ये तो जीरो हो गया, फोर हो गया। जब इसको मैं ज्वाइन किया तो मेरा बन गया ये production possibility curve, या इसको मैं बोलूँगा उत्पादन संभावना वक्र। टेबल बनाया और टेबल से मैंने कर्व बना दिया, टेबल को मैंने प्लॉट कर दिया एक्स एक्सिस वाई एक्सिस पे, तो मेरा कर्व बन के तैयार हो जाता है, है ना। और ये जितने भी बिंदु दिख रहे हैं ये एमओसी मार्जिनल अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, या हम इसको एमआरटी भी बोलते हैं, ठीक है। तो एमओसी या एमआरटी कैसे कैलकुलेट करते हैं, unit sacrifice upon unit gain. तो फर्स्ट केस में तो कुछ नहीं आएगा, सेकंड केस में आया मेरे पास वन बाय वन एक्स। फिर सेकंड केस में, मतलब थर्ड केस में मेरे पास आया था टू वाई सेक्रीफाइस किया है तो टू वन, इसके बाद आया था three Y to gain one X, फिर मैंने सिक्स वाई किया sacrifice to gain one X. ये मेरे पास एम ओ सी या एम आर टी आया। इसके क्वेश्चंस आते हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस एग्जामिनेशन में जरूर पूछे जाते हैं, तो आप इसका ना फॉर्मूला लिख लीजिए, एम ओ सी या एम आर टी, है ना। हिंदी में होता है रूपांतरण की सीमांत दर, ठीक है, unit sacrifice, unit sacrifice upon unit gained, unit sacrifice upon unit gain, ठीक है। ये मेरा एमओसी या एमआरटी का फॉर्मूला बन जाता है। ये इंपॉर्टेंट चीज है, इसको जरूर नोट डाउन कीजिएगा। सॉरी, मतलब स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप, नोट डाउन करने में समय लगे तो, या पॉज करके ले लीजिए। चलिए अब बात कर रहे हैं विशेष उल्लेखनीय तथ्य। जो उत्पादन संभावना वक्र है उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं, उनको हम समझने का प्रयास करेंगे। उत्पादन संभावना वक्र इस बात को स्पष्ट करती है कि पूर्ण रोजगार वाली अर्थव्यवस्था में यदि एक्स वस्तु की मात्रा बढ़ाई जाएगी तो दूसरी वस्तु वाई की मात्रा में कमी करनी पड़ेगी। रूल नंबर वन, इसको याद रख लीजिए, इंपॉर्टेंट बात कि जब हम किसी एक कमोडिटी को बढ़ाएंगे तो दूसरी कमोडिटी का सेक्रीफाइस जरूर होगा, मतलब एमआरटी जरूर होगा यहाँ पे, ठीक है, मार्जिनल रेट ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन जरूर होगा, पहला इंपॉर्टेंट तथ्य है, ठीक है। दूसरा क्या है, एक उत्पादन संभावना वक्र मूल बिंदु के प्रति उन्नोत्तर होता है। इसका आशय है कि यदि एक्स वस्तु के उत्पादन को एक एक इकाई करके बढ़ाया जाता है तो वाई वस्तु की अधिकाधिक मात्रा का त्याग करना पड़ेगा, और यदि वाई वस्तु की उत्पादन को एक एक इकाई करके बढ़ाया जाता है तो एक्स वस्तु की अधिकाधिक मात्रा का त्याग करना पड़ेगा। त्याग के इस नियम को बढ़ती हुई लागतों का नियम कहते हैं, ठीक है। तो देखा था मैंने अभी कि फर्स्ट केस में मैं वन वाई वन एक्स था, जैसे ही मैंने सेकंड यूनिट एक्स का प्रोड्यूस किया तो टू वाई सेक्रीफाइस किया, जैसे ही मैंने तीसरा एक्स का यूनिट प्रोड्यूस किया तो थ्री वाई एक्स, मुझे थ्री वाई जो है वो सेक्रीफाइस करना पड़ा था। उसके बाद जैसे ही मैंने चौथा यूनिट एक्स का बनाया था तो मुझे सिक्स वाई जो है वो सेक्रीफाइस करना पड़ेगा, ठीक है। इसलिए क्या होता है, ये उन दोत्तर होता है कर्व जो है, ठीक है। दो महत्वपूर्ण बातें हो गई उत्पादन संभावना वक्र के बारे में। तीसरी महत्वपूर्ण बात क्या है, प्रत्येक अर्थव्यवस्था जो कि अधिकतम कल्याण प्राप्त करने में रुचि रखती है, हर एक अर्थव्यवस्था चाहती है, का उद्देश्य संभावना वक्र पर किसी एक बिंदु अर्थात संयोग का चुनाव करना होगा, ठीक है। मेरे पास कॉम्बिनेशंस आ रहे थे, combination A B C D E, इसमें से किसी ना किसी एक कॉम्बिनेशन मुझे चुनाव करना पड़ेगा और सभी कॉम्बिनेशन पे मैं अपने संसाधनों का अनुकूलतम या अधिकतम उपयोग कर रहा हूं, ठीक है। चौथी बात, एक उत्पादन संभावना वक्र पर वस्तुओं के सभी संयोग तकनीकी दृष्टि से कुशल होते हैं। तकनीकी दृष्टि से कुशल होते हैं मतलब कि टेक्निकली उनको अटेंड किया जा सकता है।
समाज ए बी सी डी में से कौन सा संयोग का चयन करेगा, यह एक नैतिक प्रश्न है जो कि प्रत्येक समाज अपने नैतिक मूल्यों के अनुसार निश्चित करेगा। कौन सा कॉम्बिनेशन लेना है, मतलब उसको पूंजीगत वस्तु बनाना है कि उपभोक्ता वस्तु बनाना है, समाज कल्याण के लिए कौन सी वस्तु आवश्यक है, वो उसके बोल रहे हैं कि नैतिक मूल्यों पर निर्भर करेगा। लेकिन ये बात समाजवादी अर्थव्यवस्था के लिए ठीक है, बार बार बोल रहा हूँ, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था ऐसे नहीं सोचती है। वो तो इस बात का ध्यान रखेगी कि मुझे प्रॉफिट कहाँ पे ज्यादा हो रहा है, उस तरीके से वो निर्णय करेगी। ये चार महत्वपूर्ण बातें हो गई हैं अभी तक उत्पादन संभावना वक्र के बारे में। उसके बाद आते हैं हम उत्पादन संभावना वक्र में जो बदलाव है या जो परिवर्तन है, हम उसकी बात करते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किस प्रकार ये बदलाव होता है और बदलाव क्यों होता है, ये जानना हमें जरूरी है। ठीक है, अभी तक तो उत्पादन संभावना वक्र हमने देखा, अब देखेंगे कि ये किस प्रकार इसमें परिवर्तन होता है, है ना। तो परिवर्तन कितना हो सकता है, क्या क्या हो सकता है, पहले उस पर हम चर्चा करेंगे। तो उत्पादन संभावना वक्र में बदलाव तो होगा, परिवर्तन होगा। अब परिवर्तन दो तरीके हो सकता है, एक हम बोलते हैं खिसकाव और एक हम बोलते हैं घुमाव। ठीक है, एक मतलब ये होता है हमारा शिफ्ट और ये होता है हमारा मूवमेंट। एक होता है हमारा शिफ्ट और एक होता है हमारा मूवमेंट। ठीक है, अब ये क्यों होता है समझना पड़ेगा हमें। अब जो शिफ्ट है वो बाईं ओर हो जाता है या दाईं ओर हो जाता है, और उसी प्रकार घुमाव भी बाईं ओर होगा और दाईं ओर होगा। ठीक है, ये तो क्या क्या हो सकता है वो हमने देखा, क्यों होता है, कैसे होता है, उसकी चर्चा भी कर लेते हैं हम। अब देखो यहां पे मैंने ना ब्लैंक एक उत्पादन संभावना वक्र लिया हुआ है। ठीक है, ये एक्स एक्सिस होता है मेरे पास और ये वाई एक्सिस होता है, और मैं अभी इसको इस प्रकार बना देता हूं ना। ठीक है, ये हो गया। अब बात समझना, या तो बोलो तो मैं इसको ना प्लॉट प्लॉट ही कर लेते हैं अपन, कोई बात नहीं, इसको हम प्लॉट कर लेते हैं, एक टेबल बना लेते हैं। हमेशा जब भी प्लॉट करना है टेबल जरूर बनाइएगा। जीरो वन टू थ्री फोर और इधर ट्वेल्व इलेवन नाइन, नाइन के बाद सिक्स और सिक्स के बाद जीरो। ये मेरे कॉम्बिनेशन है। ठीक है, अब मैं इन कॉम्बिनेशन को भी नाम दे देता हूँ। ठीक है, ये ए कॉम्बिनेशन हो गया, बी कॉम्बिनेशन हो गया, सी कॉम्बिनेशन हो गया, डी और ई, पांच कॉम्बिनेशन मेरे पास हो जाते हैं। ठीक है, कितने कॉम्बिनेशन यहाँ पे बना लिए मैंने, पांच कॉम्बिनेशन बना लिए। ठीक है जी, कॉम्बिनेशन बन गए मेरे पास। अब ये प्लॉट किया तो मैंने इस प्रकार बना होगा, प्लॉटिंग भी कर लेते हैं एक बार हम। प्लॉटिंग में क्या करना है, एक्स एक्सिस पे वन टू थ्री फोर, और इधर मैंने क्या रखा था थ्री सिक्स नाइन और ट्वेल्व। अब ये मेरा थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, हल्का सा ये चेंज हो जाएगा, ये बनेगा कुछ ट्वेल्व से फोर ऐसा बन जाएगा। ठीक है, ये मेरे कॉम्बिनेशन जब मैं प्लॉट करूंगा इस प्रकार बन जाएगा। अब पहली स्थिति हम क्या पढ़ रहे हैं कि उत्पादन संभावना वक्र में बदलाव, उसमें हम बात कर रहे हैं खिसकाव की। जब दोनों कमोडिटी के लिए क्या हो जाए, या तो संसाधन में वृद्धि हो जाए या तकनीक में परिवर्तन हो जाए, लेकिन दोनों कमोडिटी के लिए, एक्स के लिए भी और वाई के लिए भी। ठीक है, तो क्या होगा, मेरे पास नया उत्पादन संभावना वक्र बन जाएगा इधर। तो ये क्या हुआ, ये हो गया मेरा खिसकाव। मेरा उत्पादन संभावना वक्र जो है वो किसकी तरफ बदल गया, दाईं ओर बदल गया। अभी बता रहा हूं ये क्यों होगा, है ना, दाईं ओर बदल गया। क्यों बदल गया? क्योंकि अब मैं ज्यादा कमोडिटी प्रोड्यूस कर सकता हूं। या इसी एग्जांपल में लेते हैं हम, इसको बना लेते हैं एक्स और वाई। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे जीरो है तो यहाँ पे पंद्रह बना रहा हूं, यहाँ पे एक है तो चौदह बना रहा हूं, जैसे ही यहाँ पे दो किया तो मैं बना रहा हूं यहाँ पे बारह, जैसे ही मैंने तीन किया यहाँ पे तो मैं बना रहा हूं कितना, आठ, और जैसे ही मैंने यहाँ पे चार किया तो मैं बना रहा हूं जीरो। बात समझ में आई? तो क्या हुआ, दोनों ही कमोडिटी का मेरा उत्पादन बढ़ गया, दोनों ही कमोडिटी का मेरा उत्पादन बढ़ गया। थोड़ा सा यहाँ पे इसका भी उत्पादन हमें बढ़ाना पड़ेगा, मतलब फाइव करना पड़ेगा। यहाँ पे मैं इसको ले लेता हूँ फोर और इधर ले लेता हूँ जीरो। ठीक है, तो जब दोनों ही कमोडिटी का मेरा उत्पादन बढ़ जाएगा तो उत्पादन संभावना वक्र जो वो दाईं ओर क्यों बढ़ जाएगा, इसको उदाहरण से समझते हैं। या तो हमें संसाधन नहीं मालूम थे, अभी तक हमने संसाधनों को डिस्कवर नहीं किया था, हमने अपने देश में, हमने अपनी अर्थ पे, दुनिया में हमने कुछ संसाधनों को डिस्कवर कर लिया। जैसे अभी हमने रिसेंटली जम्मू एंड कश्मीर में लिथियम को कवर किया है। तो अब लिथियम से बैटरी बनती है सामान्यतः, तो बैटरी का प्रोडक्शन बढ़ने वाला है क्योंकि हमें एक संसाधन मिल गया, हमने संसाधन को डिस्कवर किया तो संसाधनों में वृद्धि हो गई, इसलिए दोनों ही कमोडिटी का प्रोडक्शन बढ़ जाएगा, इसलिए ये दाईं ओर शिफ्ट हो जाएगा, दाईं ओर परिवर्तित हो जाएगा। दूसरा, या तो तकनीकी परिवर्तन हो गया, टेक्नोलॉजी बढ़ गई, जैसे कि एजुकेशन के सेक्टर में हुआ। पहले एक टीचर सीमित था अपने शहर तक, लेकिन आज वो एक शहर तक सीमित नहीं है, उसकी प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी, उसके उत्पादन की संभावनाएं बढ़ गई, वो पूरी दुनिया के बच्चों से कनेक्ट कर सकता है। ठीक है, तो तकनीक में परिवर्तन, दोनों ही स्थितियों में क्या हुआ, मेरा overall production for all the goods, all the goods मतलब यहाँ पे दो गुड्स हैं, दोनों ही गुड्स के लिए मेरा प्रोडक्शन बढ़ जाता है, इसलिए मेरा उत्पादन संभावना वक्र जो है वो दाईं ओर खिसक जाता है। उसी प्रकार यदि मेरे जो संसाधन हैं, उसी प्रकार मेरे जो संसाधन हैं वो क्या हो जाएं, यदि मेरे संसाधन क्या हो जाएं भैया, कम हो जाएं या तकनीकी कोई डिग्रेडेशन आ जाए, कोई तकनीक जो है वो अब काम नहीं करती जो पहले करती थी, तो ये किधर की तरफ शिफ्ट कर जाएगा, बाईं ओर। और बाईं ओर शिफ्ट कर जाएगा मतलब क्या हुआ कि सर ओवरऑल उत्पादन संभावना, उत्पादन करने की संभावनाएं कम हो जाएंगी, इसलिए ये किधर की तरफ, लेफ्ट, मतलब कि बाईं ओर इसमें बदलाव आ जाएगा, बाईं ओर खिसकाव आ जाएगा। तो दोनों ही एंड से हमारा क्या हो रहा है, प्रोडक्शन कम हो रहा है इस केस में, और इस केस में दोनों ही एंड पे मेरा प्रोडक्शन बढ़ रहा है, क्योंकि ओवरऑल संसाधन बढ़ गए या तकनीकी परिवर्तन आ गया, तकनीकी उन्नयन हो गया, और यहाँ पे तकनीकी डिग्रेडेशन हो गया, मतलब कोई तकनीक ऐसी हो गई जो अभी काम नहीं कर रही, पहले काम करती थी, ठीक है। और संसाधन तो एग्जॉस्ट हो ही सकते हैं, जैसे हम देख रहे हैं अभी डीजल पेट्रोल या जो हमारे एनर्जी के पुराने सोर्सेस हैं वो एग्जॉस्ट होने वाले हैं, उन पे हम अब ज़्यादा दिनों तक निर्भर नहीं रह सकते, तो हम नए संसाधनों की खोज कर रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए उत्पादन संभावना वक्र में भी परिवर्तन हो सकता है, जिसको हम बोल रहे हैं खिसकाव, मतलब पूरा बदल गया। दूसरा जो परिवर्तन हमने बात की थी उसको भी डिस्कस कर लेते हैं, जिसको हम बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं क्या, अब जो है वो घुमाव हो रहा है। मतलब यहां पे मेरे पास फिर से क्या है, एक्स और वाई है, मेरे पास क्या है यहाँ पे एक्स और वाई है। मैं फिर से प्लॉट करूंगा यहाँ पे वन टू थ्री फोर, ठीक है, और यहाँ पे मेरे पास था थ्री सिक्स नाइन ट्वेल्व, फिफ्टीन भी ले लेता हूँ क्योंकि थोड़ा सा बदलाव भी करना पड़ेगा, और इधर फाइव भी ले लेता हूँ मैं, ठीक है। तो ये मेरे पास है और ओरिजिनल पॉइंट मेरा बनता है ये वाला। अब क्या हुआ, अब हुआ यूं कि या तो कमोडिटी एक्स या वाई, पहले हम लेते हैं कमोडिटी एक्स। अब कमोडिटी एक्स के या तो संसाधन बढ़ गए या कमोडिटी एक्स की तकनीक में परिवर्तन आ गया। अब दोनों गुड्स में नहीं, बाय जो है वो बाय की तकनीक और बाय के संसाधन स्थिर हैं, कमोडिटी एक्स की तकनीक में परिवर्तन आया है या कमोडिटी एक्स जो है उसके संसाधन डिस्कवर हो गए, संसाधनों में वृद्धि हो गई, तो सिर्फ किसका प्रोडक्शन बढ़ गया, कमोडिटी एक्स का प्रोडक्शन बढ़ गया। तो अब क्या हुआ, क्योंकि एक जो छोर है वो स्थिर है और दूसरा छोर जो है वो इधर की तरफ आ गया, तो इसको हम बोलते हैं दाईं ओर खिसकाव। इसको क्या बोलते हैं हम, दाईं ओर घुमाव, दाईं ओर घुमाव हो गया ये, मतलब कि एक एंड जो है वो अभी भी स्थिर है, दूसरा एंड जो है वो बढ़ गया। अब दूसरा इसका अपोजिट क्या हो सकता है कि कमोडिटी एक्स की तकनीक जो है वो काम नहीं करे या उसके संसाधन खत्म हो जाएं, तो उसका प्रोडक्शन अब क्या होगा, कम। तो ये क्या हो गया, बाईं ओर घुमाव हो गया। ये क्या हो गया मेरे पास, बाईं ओर घुमाव हो गया।
बात समझ में आई? इसी प्रकार ये किसके लिए हो सकता है? बाय कमोडिटी के लिए भी हो सकता है। किसके लिए हो सकता है ये? बाय कमोडिटी के लिए भी ये हो सकता है। तो बात समझ में आई कि जब सर खिसकाव होता है तो पूरा जो हमारा कर्व है वो शिफ्ट कर जाता है, दोनों ही हमारे छोर जो हैं वो शिफ्ट कर जाते हैं। लेकिन घुमाव के केस में, मूवमेंट के केस में एक जो छोर होता है हमारा, एक जो सिरा होता है वो स्थिर होता है और दूसरा जो है वो घूमता है। और ये क्यों हो रहा है? क्योंकि या तो तकनीकी परिवर्तन है, तकनीक में कोई उन्नयन है या डिग्रेडेशन है, या तो संसाधनों में कमी हो रही है या संसाधनों में वृद्धि हो रही, इसलिए हमारा जो उत्पादन संभावना वक्र है उसमें परिवर्तन होता है। क्या बात समझ में आई? तो उत्पादन संभावना वक्र में कारण, कारण पहला है संसाधनों में या तो वृद्धि होगी या कमी होगी, और, और दूसरा है तकनीकी परिवर्तन। ठीक है, तो इसको ना नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं। मैंने अच्छा इसका टेबल बनाया है कि संसाधनों एवं तकनीक में परिवर्तन जब एक वस्तु के लिए होगा, किसी एक वस्तु के लिए होगा तो हमें क्या देखने मिलेगा? उत्पादन संभावना वक्र में हमें घुमाव देखने को मिलेगा। और जब दोनों वस्तुओं के लिए होगा तो हमें उत्पादन संभावना वर्ग में, वक्र में खिसकाव देखने को मिलेगा। ठीक है, एक वस्तु के या तो तकनीक में परिवर्तन हो रहा है या उसके संसाधनों में वृद्धि हो रही है। तो पहले लेते हैं हम तकनीक में। तकनीक में मतलब कि मैं बात कर रहा हूं एजुकेशन की अभी। तो एजुकेशन के क्षेत्र में क्या हुआ, तकनीकी परिवर्तन आ गया कि हम आज के समय में ऑनलाइन कनेक्ट कर सकते हैं और ऑनलाइन कनेक्ट करने की कोई सीमा नहीं, कितने भी बच्चे कनेक्ट हो सकते हैं। तो मेरे पढ़ाने की तकनीक में परिवर्तन आया, मतलब जो हमारे जुड़ने के माध्यम थे उस तकनीक में परिवर्तन आया और ये जो परिवर्तन है वो उन्नयन हुआ, ऊपर की तरफ बढ़ा। इसके कारण मेरा क्या होगा, बाकी जो दूसरा एक्सेस है वो कांस्टेंट रहेगा, मेरा जो एजुकेशन वाला सेवाएं हैं अब वो नंबर ऑफ सर्विसेज बढ़ जाएंगी। ठीक है, तो मेरा दाईं ओर चला जाएगा। दूसरा, अब एक वस्तु का उत्पादन में वृद्धि हो गई, उत्पादन में सॉरी संसाधनों में वृद्धि हो गई, तो संसाधनों की वृद्धि से सीधे उत्पादन में वृद्धि हो जाएगी। संसाधनों में कमी हो गई तो मेरे उत्पादन में कमी हो जाएगी। तकनीक पहले काम करती थी, अभी तकनीक काम नहीं कर रही, तो मेरा उत्पादन भी कम हो जाएगा। ठीक है, एक वस्तु में। ऐसे ही दोनों वस्तु में काम करेगा तो उत्पादन संभावना वक्र जो है वो क्या हो जाता है, खिसक के चला जाता है। बात ठीक है जी। आशा करता हूं, उम्मीद करता हूं कि आपको उत्पादन संभावना वक्र जो है वो अच्छी तरह से समझ में आया होगा। यदि कोई फिर भी डाउट रह जाते हैं तो कमेंट सेक्शन में करके बताइए कि कौन सा पॉइंट आपको दिक्कत दे रहा है, उसके लिए मैं दोबारा आपके लिए वीडियो बनाऊंगा या उसके लिए मैं आपके पास लाइव सेशन लेके आऊंगा जिसमें हम उस डाउट को क्लियर कर सकते हैं। तो एक बार रिकैप करेंगे आज क्या-क्या पढ़ा हमने। सबसे पहले हमने जाना था उत्पादन संभावना वक्र क्या होता है।
उसके बाद हमने उत्पादन संभावना वक्र की मान्यताओं के बारे में पढ़ा था। उत्पादन संभावना वक्र की मान्यताओं के साथ साथ हमने MRT, marginal rate of transformation पढ़ा था। उसके बाद उत्पादन संभावना वक्र के बारे में महत्वपूर्ण बिंदु हमने पढ़े थे। उसके बाद हमने पढ़ा था उत्पादन संभावना वक्र में परिवर्तन, जो कि हमारा अंतिम टॉपिक था। ठीक है, दोबारा देख लीजिए वीडियो को, अगर लगता है कि समझ में नहीं आया, कोई तकलीफ हो रही है, डाउट रह जा रहा है, दोबारा देख लीजिए, नहीं तो कमेंट सेक्शन में करके आप बता सकते हैं, जिससे कि हम आपके डाउट्स को भी सॉल्व कर सकें। ठीक है, तो आज का वीडियो हम यहीं खत्म करेंगे, लेकिन उसके पहले महत्वपूर्ण सूचना आपके लिए है। जैसा कि आप जानते हैं, magnet brains निःशुल्क शिक्षा के क्षेत्र में बेहतरीन काम कर रहा है और अपने छात्रों का ध्यान रखा जाता है। उनके लिए सभी तरह के वीडियोस, चाहे वो सेंट्रल बोर्ड हो, चाहे वो स्टेट स्टेट बोर्ड हो, जैसे कि यूपी बोर्ड है, बिहार बोर्ड है, एमपी बोर्ड है, राजस्थान बोर्ड है, सभी बोर्ड्स के लिए, सीबीएसई बोर्ड और state boards के लिए हम आपको विषयवार वीडियोस निःशुल्क उपलब्ध कराते हैं। पूरा पाठ्यक्रम कवर किया जाता है, जिसमें क्वालिटी कंटेंट मिलता है। आपके लिए एमसीक्यू क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, क्वेश्चन सॉल्व किए जाते हैं, short answer, long answers, one shot revision आपको मिलता है। ये सारी फैसिलिटीज आपको हमारे चैनल पर मिलेंगी। इसलिए मेरा आप लोगों से अनुरोध है कि magnet brains को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बने रहिएगा हमारे साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।